अभ्यास निरंतर अगर हर रोज़ आप पाँच मिनट करना शुरू कर दें तो विद इन फ्यू डे देखेंगे आपके शरीर की स्ट्रेंथ यानी ताकत बढ़ गई है, आप और ऊर्जावान रहते हैं, पूरे काम को बड़ी ही लगन से करते हैं, आपको थकान नहीं होती, सुस्ती नहीं होती, थकते नहीं हैं, स्ट्रेंथ बढ़ गया है, इंड्योरेंस बढ़ गया है, पूरे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगा जिससे कि एक एक कोशिका तक प्रॉपर मात्रा में ब्लड सप्लाई साथ ही ऑक्सीजन की सप्लाई होगी, आपके ब्रेन का फंक्शन बेहतर होगा। सिर्फ बात यहीं तक सीमित नहीं रह जाती, इससे मोटापा की समस्या, weight loss करने में, फैट लॉस करने में, बॉडी को टोन करने में बहुत मदद मिलेगी। इस अभ्यासों को करते रहने से आपकी डाइजेस्टिव फायर इंप्रूव होगी, आपके हार्ट की हेल्थ, लंग्स की हेल्थ बेहतर होगी, आप तंदुरुस्त महसूस करेंगे। साथ ही इसके अलावा पूरे शरीर के जो आंतरिक अंग है ना, इनकी भी कार्यक्षमता इम्प्रूव होगी। और उन लोगों को तो इस इन प्रैक्टिसेस से बहुत विशेष लाभ मिलेंगे जिनको कोई कंपटीशन की तैयारी करते हैं, जिसमें आपकी स्ट्रेंथ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, स्टेमिना की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, चाहे आप पुलिस की भर्ती, आर्मी की भर्ती, किसी और, और दूसरे फील्ड में भर्ती के लिए तैयारी करते हैं, या कि फिर आप हाइकिंग पे जाना चाहते हैं, ट्रैकिंग पे जाना चाहते हैं, तो भी आप इन अभ्यासों को कर सकते हैं। साथ ही इन अभ्यासों को करते रहने से ये बहुत ज़बरदस्त एंटी एजिंग का काम करते हैं, यानी उम्र चाहे कितनी भी हो गई हो लेकिन आप हमेशा जवान रहेंगे, हमेशा आपके अंदर चुस्ती फुर्ती हमेशा आप देख देखने के लिए आपको मिलेगा, आप कभी भी बुढ़े हो ही नहीं सकते। ये तो थे कुछ लाभ, लेकिन जान लेते हैं किन लोगों को ये अभ्यास नहीं करना है। जिनकी अभी रिसेंट कोई सर्जरी हुई है यानी ऑपरेशन हुआ है, तबीयत खराब है ऑलरेडी, सर्दी जुकाम, कफ, कोल्ड, खांसी, या कि फिर फीवर की समस्या है, या कि फिर आप पीरियड्स के दौरान हैं, प्रेगनेंसी के दौरान हैं, आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है, हाइपरटेंशन है, कार्डियक कंडीशन है, इस केस में आपको इन सारे अभ्यासों को बिल्कुल नहीं करना है। अगर हाथ में कहीं चोट लगी हो, पैर में कहीं चोट लगी हो, छोटी मोटी इंजरी भी हो, तो भी इन अभ्यासों को नहीं करना है। तो इस अभ्यास को करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल पहले थोड़ा मार्चिंग कर लें जिससे कि बॉडी जो है तैयार हो जाए। तो जिस तरी जिस जगह पे खड़े हैं वहीं पर ऐसे मार्च करें, जैसे आपने सेना में जवानों को देखा होगा, इस तरीके से मार्च करें। अब धीरे धीरे हम अपनी बॉडी को वार्म कर रहे हैं ना, गर्म कर रहे हैं, इसलिए ताकि हम कोई भी अभ्यास करें उसके पहले हमारे जॉइंट्स, हमारे मसल्स में ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव हो जाए। इस तरीके से जिधर खड़े हैं वहीं पर ऐसे, जैसे आप सभी ने स्कूल या कॉलेज में परेड में भी भाग लिया होगा और नहीं भाग लिया तो देखा होगा, या तो जवान किस तरीके से मार्च करते हैं उस तरीके से ऐसे। और जितना हो सके अगर पैर को और ऊपर उठा सकते हैं ना, ऐसे ऐसे ऐसे, तो आपकी थाई का दबाव पेट पर बहुत अच्छा पड़ रहा है। इंजन दौड़ के लिए आप क्या करेंगे, अपने दोनों पैरों के बीच में कंफर्टेबल कमर जितना फासला रखेंगे। फिर उसके बाद हाथों को आगे पीछे आगे पीछे और पैर को भी इस तरीके से उठाएंगे। ये मैं बहुत स्लो स्पीड में कर रही हूँ सबसे पहले, जिससे कि जो भी लोग जिनको नी की कंडीशन हो, हल्का फुल्का पैरों में दर्द हो या कि फिर मोटापा बहुत ज़्यादा हो, तो वो इतने धीरे धीरे प्रैक्टिस करें, क्योंकि अगर आप जंप करेंगे तो वो आपके लिए नी के लिए कंफर्टेबल नहीं होगा, साथ ही ज़्यादा मोटापा बढ़ा है उसके लिए भी सही नहीं होगा। अगर आपको ब्लड प्रेशर बढ़ा हो या हार्ट रिलेटेड कोई कंडीशन हो, उसमें भी ज़ोर ज़ोर से अभ्यास नहीं करना है। तो इतने धीरे धीरे एक मिनट का अभ्यास ऐसे कर लें। इससे अपर बॉडी और लोअर बॉडी दोनों में भी आप बहुत अच्छा एक प्रभाव देखेंगे इसका। और नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ अभी अभ्यास कर रहे हैं। फिर एक मिनट का अभ्यास करने के बाद ऐसे रेस्ट करें, पैरों को एक दूसरे से दूर करें, हाथों को बॉडी के साइड में करें, ब्रीद करें। अब जब आप अभ्यास करें तो थोड़ा सा ब्रीदिंग को सिंक्रोनाइज करके अभ्यास करें। कैसे? तो मुंह को बंद रखा है, सांस लेना और छोड़ना ये दोनों एक्टिव है, मतलब कोई पंपिंग नहीं करना है Kapalbhati जैसे, एक्चुअली भस्त्रिका की तरह सांस लेना छोड़ना लेना छोड़ना लेना छोड़ना। जब एक मिनट के ऐसे अभ्यास हो जाए, पहले मार्चिंग कर ली, फिर उसके बाद स्लो स्पीड में इंजन दौड़ का अभ्यास कर लिया, अब एक्चुअली आपका इंजन जो है स्टार्ट होने के लिए तैयार है। दोनों पैरों के बीच में फासला रखा है और फिर उसके बाद मुंह को बंद रखेंगे, कीप योर माउथ क्लोज। बहुत से लोग मुंह से भी सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, मुंह को बंद कर लीजिए और फिर उसके बाद शुरू करेंगे थ्री टू वन ब्रीदिंग के साथ। इस तरीके से ध्यान को पूरा सांसों पे ले लगा के रखिए, अपनी एब्डोमिनल मसल्स को, पेट की मांसपेशियों को हल्का सा अंदर की तरफ पुल करके रखिए, जिससे आपकी एब्डोमिनल मसल्स इंगेज्ड हो। थोड़ा रेस्ट करेंगे।
अगर सांसें बहुत तेज़ हो गई हो, बहुत हार्ट बीट बढ़ गई हो, तो इसके बीच में मुख धौती करके अपनी बॉडी को रिलैक्स करेंगे। कैसे? दोनों पैरों के बीच में फासला रखा है, दोनों हाथों को इस तरीके से थाई के ऊपर रखें, नाक से सांस खींचें और मुंह से फूंक मार के इस सांस को छोड़ देंगे। तीन से पांच बार इसका अभ्यास कर लें। कैसे? नाक से सांस लें, इतना करने मात्र से आप इंस्टेंट एक रिलैक्सेशन महसूस करेंगे। बहुत से लोग मुंह से सांस लेने और छोड़ने का काम करते हैं, वो ना कीजिए, क्योंकि प्रकृति ने हमें इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि मुंह का काम खाना खाने का है, पानी पीने का है, नाक का काम सांस लेने और छोड़ने का है। तो नाक का काम नाक से, मुंह का काम मुंह से। तो पूरे अभ्यास के दौरान मुंह को बंद रखें। बहुत बार ऐसा होगा कि एक मिनट तक या तीस सेकंड तक ये अभ्यास करने में आपको दिक्कत आए, तो जितना कर सकते हैं उतना करें। पाँच सेकेंड, दस सेकेंड, बीस सेकेंड, जितना कर सकते हैं उतने से शुरुआत करें। शुरू शुरू में इसका अभ्यास आप दस से बीस सेकेंड करें और फिर जैसे जैसे आपकी स्ट्रेंथ बढ़ती जाए तो लगातार एक मिनट का अभ्यास भी आप कर सकते हैं। चलिए।